हेलो स्टूडेंट, मैं हूँ रीना, आप देख रहे हैं REENA ACADEMY चैनल। आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं अपने आज के सेशन में आपके लिए लाई हूँ कक्षा सात हिंदी पाठ्य पुस्तक वसंत भाग दो का पाठ नंबर ग्यारह, जिसका शीर्षक है रहीम के दोहे। तो स्टूडेंट, आप सभी अंत तक बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में। इस वीडियो के अंत तक आपको इस पाठ में दिए गए दोहों की संपूर्ण व्याख्या और कुछ कठिन शब्दों के अर्थ देखने को मिलेंगे। तो स्टूडेंट, यहाँ पे जो श्री रहीम दास जी के दोहे दिए गए हैं, इन दोहों में हमें कई तरह के नैतिक शिक्षा और जीवन का गहरा ज्ञान मिलता है। पाठ में दिए गए दोहों में सच्चे मित्र, सच्चे प्रेम, परोपकार और मनुष्य की सहन शक्ति आदि के बारे में बहुत ही सरल और मनोहर ढंग से बताया गया है। तो आइए यहाँ पे हम जो सबसे पहला दोहा इसको पढ़ते हैं। कहीं रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरीत, विपत्ति कसौटी जे कसे तेई साचे मीत। तो यहाँ पर जो ये दोहा है, इस दोहे में श्री रहीम दास जी ने सच्चे मित्र के बारे में बताया है। तो यहाँ पे संपत्ति मतलब धन दौलत, सगे मतलब सगे संबंधी, बनत बहुत बहुरीत मतलब बहुत से मतलब नाते रिश्तेदारी बन जाती है, विपत्ति कसौटी यानी विपत्ति के समय पे जो जे कसे यानी जो साथ दे ते साचे मित्र मतलब वही सच्चा मित्र है। अर्थात इस दोहे में श्री रहीम दास जी कह रहे हैं कि जब हमारे पास धन संपत्ति होती है तो बहुत से लोग हमसे रिश्ता जोड़ने या हमसे रिश्ता बनाने के लिए हमारे अपने बनने को तैयार हो जाते हैं, लेकिन विपत्ति कसौटी जे कसे अर्थात मुसीबत के समय में जो हमारा साथ ना छोड़े वही सच्चा मित्र कहलाता है। अर्थात स्टूडेंट, इस दोहे का भाव है कि विपत्ति के समय पे जो हमारा साथ दे वही सच्चा मित्र है, लेकिन धन दौलत होने पर तो बहुत से मित्र बनने को तैयार होते हैं। सच्चा मित्र वही है जो विपत्ति के समय हमारा साथ ना छोड़े। पे रहीम दास जी द्वारा लिखी दूसरा दोहा है, जाल परे जल जात बही तजमीनन को मोह, रहीमन मछरी नीर को तौ न छाड़त छोह। तो यहाँ पे जल यानी पानी, जात बही यानी बह जाता है, तजमीनन यानी छोड़ करके, मीन यानी मछली, को मोह यानी मछली के मोह को छोड़कर बह जाता है, मछली यानी मछली, नीर यानी जल, तऊ यानी तब भी, छाड़त यानी नहीं छोड़ती, छोह यानी मोह। अर्थात इन पंक्तियों में रहीम दास जी कह रहे हैं कि जब जाल को पानी के अंदर डाला जाता है मछली को पकड़ने के लिए, तो जब मछलियां जाल में फंस जाती हैं, जाल को ऊपर खींचा जाता है, तो जो पानी होता है वो मछलियों के मोह को छोड़ करके जाल में से बह जाता है, निकल जाता है। लेकिन जो मछली होती हैं वो पानी के मोह को नहीं छोड़ पाती और जाल में फंसने के बाद भी वो चाहती हैं कि मैं पानी में फिर से चली जाऊं। अर्थात यहाँ पे सच्चे प्रेम को दर्शाया गया है मछली के माध्यम से कि मछली पानी के प्रेम को नहीं छोड़ना चाहती, लेकिन जो पानी है, जो जल है, वो मछली के मोह को, प्रेम को त्याग दिया है।
अब यहाँ पे रहीम दास जी का नेक्स्ट दोहा है, तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियत न पान, कहीं रहीम पर काज हित, संपत्ति सचही सुजान। तो इस दोहे में कबीरदास जी ने परोपकार की भावना को दर्शाया है और यहाँ पे तरुवर का अर्थ होता है पेड़, फल मतलब सबको पता है, फल नहीं खाता यानी नहीं खाता है, सरवर यानी सरोवर, पियत यानी पीता है, न पान यानी नहीं पानी, कहीं रहीम पर काज हित यानी दूसरों के काज के लिए, दूसरों के कार्य के लिए, भलाई के लिए संपत्ति सजई सुजान। जो सज्जन व्यक्ति होते हैं वो संपत्ति यानी धन को सचई यानी इकट्ठा करते हैं। अर्थात इन पंक्तियों के माध्यम से रहीम दास जी कह रहे हैं कि जैसे तरु यानी पेड़ अपना फल नहीं खाता, सरोवर अपना पानी खुद नहीं पीता, उसी प्रकार जो सज्जन व्यक्ति होते हैं वो अपने द्वारा संचित यानी इकट्ठी की हुई धन को अपने ऊपर नहीं खर्च करते, बल्कि वो दूसरों की भलाई के लिए, दूसरों के हित के लिए अपने संचय हुए धन को खर्च करते हैं। रहीम दास जी का नेक्स्ट दोहा है, थोथे बादल क्वार के ज्यों रहीम गहरात, धनी पुरुष निर्धन भय करे पाछली बात। तो यहाँ पर थोथे बादल क्वार के यानी क्वार के महीने में कुछ बादल थोथे यानी अनायास ही गहराते यानी गरजते हैं। धनी पुरुष निर्धन भय करे पाछली बात, धनी यानी अमीर पुरुष जब निर्धन यानी गरीब हो जाते हैं तो पाछली बात यानी पिछली बात को नहीं भूलते। अर्थात इन पंक्तियों के माध्यम से रहीम दास जी कहते हैं कि जिस प्रकार कुंवार के महीने में बादल अनायास ही गरजते रहते हैं, अर्थात वो बारिश नहीं करते, खाली गरजते रहते हैं, ठीक उसी प्रकार जो व्यक्ति पहले अमीर होता है और उसके बाद अगर गरीब हो जाए तो वो अपने अमीरी की बात को नहीं भूलता है, अर्थात बार बार अपने अमीरीपन की बात को बढ़ा चढ़ा के कहता है। अब यहाँ पे रहीम दास जी द्वारा लिखित नेक्स्ट दोहा है, धरती की सी रीत है शीत घाम और मेह, जैसी परे जो सही रहे त्यों रहीम यह देह। अर्थात इन पंक्तियों के माध्यम से रहीम दास जी ने सहन शक्ति का वर्णन किया, यानी पुरुषों के यानी इंसान के सहन शक्ति के बारे में बताया है। यहाँ पे धरती मतलब पृथ्वी, रीत यानी जो नियम है, शीत घाम और मेह, शीत मतलब ठंड, घाम मतलब धूप, मेह यानी बरसात। तो जैसी परे सो सही रहे मतलब जैसा पड़े वो सहे, त्यों रहीम यह देह मतलब उसी प्रकार यह देह यानी हमारी शरीर है। अर्थात इन इस दोहे की व्याख्या होगी कि धरती की सी रीत मतलब धरती का एक नियम है, एक रीत है कि वो धरती चाहे ठंड हो, चाहे धूप हो, चाहे बरसात हो, जैसा भी होता है वो धरती उसको सहती है, किसी भी ऋतु में वो दुखी नहीं होती है, अर्थात वो सभी ऋतुओं को एक समान अपने ऊपर सहती है। तो उसी प्रकार जो ये देह है, जो शरीर है, रहीम दास जी कहते हैं कि हमारा जो शरीर है, हम मनुष्यों का जो शरीर है, हम मनुष्यों का शरीर भी चाहे हमारे ऊपर दुख हो चाहे हम सुख में हो, हमें एक समान रहना चाहिए, अर्थात अपने सहन शक्ति को बनाए रखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि दुख में हम घबरा जाएं, परेशान हो जाएं और सुख में बहुत सुखी हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। बिल्कुल धरती की तरह ही चाहे कैसा भी हमारे ऊपर मौसम आए, कुछ भी हो, हमें एक समान भाव से रहना चाहिए। तो स्टूडेंट, उम्मीद करते हैं कि आपको इस पाठ से संबंधित व्याख्या और कुछ कठिन शब्दों के अर्थ समझ में आए होंगे। तो आज की वीडियो में बस यहीं तक। मिलते हैं हम आपसे अपने अगले वीडियो में इसके प्रश्न अभ्यास के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।